Hello everyone, आज हम discuss करेंगे defect of vision से related कुछ numerical problem तो numerical number 7 है हमारे पास एक person is unable to see object nearer than 100 cm एक person है वो 100 cm से nearer object पास के object को नहीं देख पाता असानी से अब आपको पता है ये defect कौन सा होगा ऐसा defect जिसमें person पास के object क्लियर नहीं देख पाता लेकिन दूर के object को clear देख पाता है ऐसे defect को हम बोलते हैं hypermetropia अब बोला गया he wants to read a book placed at a distance of 50 cm वो 50 cm दूर रखके एक book को read करना चाहता है find the nature, focal length and power of lens अब आपको ये बताना है कि उसको 50 cm पे clear read करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कौन सा lens use करना पड़ेगा, आपको calculate करके बताना है, तो आप देखो यहां पर आपको बोला गया उस person को कहां तक की image clear दिखाई देती है only 100 cm तक की image clear दिखाई देती है और कहां रखके वो object को कहां रखके read करना चाहता है 50 cm पे, it means object का distance आपको कितना दिया गया है 50 cm और उसको कहां तक के object clear दिखाई देते है only 100 cm से beyond के object clear दिखाई देते है it means image का distance आपके पास कितना होगा 100 cm होगा अब देखो यहां पर sign convention यूज करते है object हमेशा कहां पे रखा जाता है lens के left side पे रखा जाता है और lens के left side के सारे distances क्या होते है negative होते है इसलिए u की value को क्या लेकर चलोगे negative लेकर चलोगे image का distance real और inverted image बनती है हमेशा हमारी eyes के अंदर क्योंकि हमारी eyes के अंदर convex lens होता है और convex lens हमेशा real और inverted image बनाता है तो b की value real और inverted image के लिए हम negative sign use करते हैं तो B की value आपके पास कितनी आएगी negative आएगी तो आप देखो focal length क्या कैसी calculate करेंगे सबसे पहले आपको focal length calculate करने पड़ेगी क्योंकि power निकालने के लिए आपको focal length चाहिए focal length calculate करने के लिए lens formula use करते हैं 1 by F is equal to 1 by V minus 1 by U values को यहां में put करेंगे तो B की value आपके पास कितनी है 100 minus U की value आपके पास कितनी है minus 50 solve करते हैं इसको तो 1 by F 100 LCM लिए आपने यहां पे value कितनी आए minus 1 minus minus plus यहां पे value कितनी आए 2 तो देखो 1 by F is equal to 1 divided by 100 तो F की value आपके पास कितनी आगई 100 cm अब आपको पता है जब हम power of lens यूज करते हैं तो focal length को किस में लेकर चलते हैं हमेशा meter में लेकर चलते हैं तो इसको 100 से divide करेंगे और इसको meter में convert कर लेंगे इसको 100 से divide करोगे तो आपके पास focal length कितनी आजाएगी 1 meter आजाएगी अब देखो इसके बाद अब आपको calculate करने को कहा है power of lens power of lens calculate करने के लिए formula यूज करोगे P is equal to 1 by F और F को किस में लेकर चलोगे meter में लेकर चलोगे अब देखो हमने F की value meter में calculate कर लिए इतनी 1 meter इस formula में put कर दो P is equal to 1 by F F की value आपके पास कितनी है 1 meter ही है तो power कितनी आजाएगी आपके पास 1 diopter तो आप देखो उस person को कितनी power का lens यूज करना पड़ेगा 1 diopter की power का lens यूज करना पड़ेगा अब nature भी हमें बताना है कि nature कैसा होगा कौनसा lens यूज करना पड़ेगा concave या convex अब आपको बता है अगर power positive आती है it means कौनसा lens यूज करना पड़ता है उस person को convex lens यूज करना पड़ता है और अगर power negative होती है तो कौनसा lens यूज करते है concave lens यूज करते है तो यहाँ पे positive scientist को represent कर रहा है कि उस person को convex lens use करना पड़ेगा Next numerical and numerical number 8 The far point of a myopic person is 150 cm in front of the eye एक person है जिसको myopia defect है Myopia क्या होता है ऐसा defect जिसमें person को past के object तो clear दिखाई देते हैं लेकिन दूर के object clear नहीं दिखाई देते ऐसे defect को हम मोलते है myopia अब आपको पता भी होगा कि एक normal eye के लिए near point होता है 25 cm और far point कितना होता है infinity होता है अब देखो इस person को सिरफ और सिरफ 150 cm तक के object ही clear दिखाई देते हैं 150 से दूर के object 150 cm से beyond object clear दिखाई नहीं देते तो अब देखो यहाँ पे बोला गया calculate the focal length and power of lens required to enable him to see distinct object clearly कि दूर के object को clear देखने के लिए उस person को कितनी power का lens use करना पड़ेगा और कौन सा lens use करना पड़ेगा और उसकी focal length क्या होगी यह सब आपको calculate करना है अब देखो अगर आप object को far point कितना होता है normal eye के लिए infinity अगर आप object को infinity पर रखोगे तो उस person को clearly दिखाई नहीं देगा और हमें 150 cm तक के distances को clearly देख पाता है तो अब देखो यहां पर sign intervention use करते हैं सबसे पहले object जो होता है वो हमेशा left side पर present होता है और left side पर present होने की वज़े से u की value को क्या लेकर चलते है negative तो यह value को हम क्या लेकर चलेंगे negative लेकर चलेंगे अब देखो v, v होता है image का distance अब देखो जो image होगी हमारी आंकों के अंदर convex lens होता है और वो real or inverted image बनाता है इसलिए real or inverted के लिए हम sign use करेंगे negative तो v की value को क्या लेकर चलोगे आप negative लेकर चलोगे आप देखो focal lens calculate करने को बोला गया focal lens calculate करोगे कैसे lens formula से lens formula क्या होता है 1 by f is equal to 1 by b minus 1 by u values को put करते है 1 by f is equal to b की value आपके पास कितनी होगी minus 150 minus u की value आपके पास कितनी है minus infinity solve करोगे तो 1 by minus 150 plus minus minus कितना हो गया प्लस हो गया अब देखो 1 by infinity क्या होता है जीनो होता है तो f की value यहां से आपके पास कितनी आए minus 150 cm तो आप देखो जब हम power calculate करते हैं उसके लिए हमें sign क्या लेकर चलना पड़ता है focal length को हमें meter में लेकर चलना पड़ता है क्योंकि power का formula क्या होता है f p is equal to 1 by f और f को हमेशा meter में लेकर चलते हैं तो इसको meter में convert करेंगे तो इसको divide कर देंगे किस से 100 से 100 से divide करेंगे तो आपके पास f की value कितनी आ जाएगी minus 1.5 meter, तो आपके पास f की value कितनी आई minus 1.5 metre, आप हम Power calculate कर लेते हैं Power calculate करोगे, Power का formula होता है 1 by f और f को किस में लेकर चलोगे ? meter में लेकर चलोगे आपके पास कितनी? माइनस 1.5 मीटर तो यहाँ से पावर आपके पास calculate हो गई माइनस 0.67 डायोक्टर तो अब देखो पावर अगर negative होती है तो कौन सा lens यूज करते हैं? हम concave lens यूज करते हैं पावर अगर positive होती है तो हम कौन सा lens यूज करते हैं? convex lens यूज करते हैं तो यहाँ पे negative sign किसको यूज कर रहा है कि हमें कौन सा lens यूज करना पड़ेगा? concave lens यूज करना पड़ेगा अब यह आप theory में भी पढ़ चुके हैं कि myopia ऐसा defect जिसमें person को past के object to clear दिखाई देते हैं लेकिन दूर के object clear नहीं दिखाई देते ऐसे defect को ठी करने के लिए हमें concave lens यूज करना पड़ता है तो देखो mathematically भी हमारे पास negatives आएंगी किसको बता रहा है कि concave lens यूज को यूज करना पड़ेगा और power कितनी होनी चाहिए minus 0.67 diopter और focal length भी हमने calculate करनी तो पास की वी जाला मेज्ट करने का काम करती है मिस अगर हम दूर के object बहुत नहीं तब focal length के इस क हमthem पास की object देखते हैं तब भी focal length के काम करती है तो देखो यही एबिटी फोकल लेंग को अर्जेष्ट करने का काम करती है power of accommodation the ability of the eye lens to adjust its focal length is कार्ड पावर ओफ अकॉमोडेशन सेकंड कोश्चन है हमारे पास एक पर्सन विदे मायोपिक आई अब आपको पता होना चाहिए मायोपिया क्या होता है ऐसा डिफेक्ट जिसमें पास के अब्जेक्ट तो क्लियर दिखाई दे लेकिन दूर के अब्जेक्ट क्लियर ना दिखाई दे ऐसे डिफेक्ट को हम बोलते हैं मायोपिया एक पर्सन विदे मायोपिक आई चैनोट सी बियोंड 1.2 मेटर मींस वो जो पर्सन है वो सिरफ 1.2 मेटर तक के अब्जेक्ट को ही देख पाता है मींस 25 से 1.2 मेटर तक के डिस्जेंस को तो क्लियर देख पाता है लेकिन उसके बाद उसके बियोंड जितने भी अब्जेक्ट रखे होंगे वो उसको नहीं दिखाई देगा क्योंकि ऐसे डिफेक्ट में दूर के अब्जेक्ट क्लियर दिखाई नहीं देते इसजेंस 1.2 मेटर से इंफिनीटी के बीच रखे हुए कोई भी अब्जेक्ट इस पर्षन को क्लियर दिखाई नहीं देगे उस पर्षन को इस डिफेक्ट से छुटकार पाने के लिए कौन सा लेक्ट यूज करना पड़ेगा तो देखो दूर के object को देखने के लिए हम use करते हैं concave lens तो ये person, जिस person को myopia defect होता है उस person को concave lens use करना पड़ता है ताकि जो image है वो retina पर बन जाए क्योंकि myopia में क्या होता है जो image होती है वो retina पर बनने की बज़ाए retina से पहले बन जाती है अब उस image को वापिस है retina पर बनाने के लिए हमें use करना पड़ता है concave lens तो he should use concave lens as a corrective measure